साथियों, 18 एप्रिल को जो आप अपना वोट डाल रहे हैं, उसका उदेश क्या है, ये भी समझेए। ये चुनाओ, कोई एक विधायक चुनने के लिए, या कोई एक साउसद चुनने के लिए, या एक मुख्यमंत्री या प्रदान मंत्री चुनने के लिए नहीं है, ये चुनाओ, नए ओडिशा और नए भारत के निर्माण के लिए है। करेंगे कि भारत महा सकतियों के साथ कदम ताल करेगा या फिर गरीबी बिमारी और भुपणी के चुंगाल में फसा रहेगा। यह चुनाव तय करेंगे कि भारत के दुश्मनों को घर में गुश कर मारेगा या फिर चुपचाप बाम और गोले का अगाज सहेगा यह चुनाव तय करेंगे कि हिंदुस्तान के हिरो मजबूत होंगे या पाकिस्तान के पक्षकार मजबूत होंगे ये चुनावताय करेंगे कि हमारे जवानों को, किसानों को और नवजवानों को सम्मान मिलेगा या फिर देश के टुकडे-टुकडे करने वालों के आवाज गुंजेगी ये चुनावताय करेगा कि चौकिदार रहेंगे या प्रश्चाचार करने वाले किरदान रहेंगे आपको चौकिदार चाहिए या प्रश्चाचार